Welcome back to library दोस्तों। आज हम एक बहुत ही मशहूर आर्टिकल था Bertrand Russell का, Why I am not a Christian, इस पर बात कर लेते हैं। यह आर्टिकल 1927 में उन्होंने लिखा था और इसमें कई एक ऐसी बातें हैं जो बड़ी सख्त और क्रिटिसाइजिंग नेचर की हैं, डाइटी के हवाले से, यानी खुदा की एग्जिस्टेंस के हवाले से, मोरालिटी के हवाले से, ओवरऑल क्रिश्चियनिटी के, खुद जीसस के कैरेक्टर के लिहाज से भी, और भी बहुत सारी बातें हैं। बड़े सख्त सवाल उन्होंने उठाए हैं फिलोसफिकल अंदाज में भी और सोशल बैकग्राउंड में भी और रिलीजन को भी उसमें। तो जब हम इसको डिस्कस करेंगे तो आप देखिएगा क्या क्या नई बातें होंगी। उससे कबल हम चलते हैं ज़रा सी Bertrand Russell की बात कर लेते हैं। Bertrand Russell को हम सब जानते हैं, वो ब्रिटिश फिलोसफर थे, लॉजिशियन उन्हें कहते हैं, सोशल रिफॉर्मर थे। उनका खुसूसी सब्जेक्ट जो था वो एपिस्टेमोलॉजी था। एपिस्टेमोलॉजी का मतलब यह है दोस्तों कि जो भी ह्यूमन नेचर है या नॉलेज है या बिहेवियर या रीजंस हैं, उसके हवाले से जो फिलॉसफी होती है उसको हम एपिस्टेमोलॉजी कहते हैं। वो मैथमेटिकल फिलोसफर थे। उनके सब्जेक्ट्स के अंदर ना सिर्फ फ़िलासफ़ी बल्कि पॉलिटिक्स और सोशल सब्जेक्ट्स खुसूसन और मोरालिटी, उस पर उन्होंने खूब बात की। Bertrand Russell की खैर उनकी सत्तर से ज़्यादा किताबें हैं और 2000 से ज़्यादा उनके आर्टिकल्स छपे, लेकिन इतने क्रिटिसाइजिंग और इतने हार्श थे कि उन्हें ज़िंदगी में सख्त टाइम देना देखना पड़ा। खुसूसन एक बार तो ऐसा भी हुआ कि वो छः महीने की उनकी इम्प्रिजनमेंट हुई और कई बार उन पर फ़ाइन्स भी लगे और कई बार पाबंदियाँ भी लगी उन्हें लेक्चर देने में। थोड़ी सी लाइफ हिस्ट्री देख लेते हैं उनकी। वो 1872 में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम विस्काउंट एम्बरली था और वालदा का नाम कैथरीन था। बड़े बदकिस्मत रहे, चार साल के ही थे तो पेरेंट्स की डेथ हो गई, ग्रैंडफादर की भी और बहन की भी। नतीजा ये हुआ कि ये और इनके भाई जो हैं वो ग्रैंड मदर के पास आ गए, अपनी दादी के पास आ गए। अब वालिद जो थे वो बकौल ग्रैंड मदर के इनको एग्नोस्टिक बनाना चाहते थे, ये एक अलग डायमेंशन है। एनीवे, ये शुरू में तो इन्होंने स्कूल की तालीम घर में ही ली, उसके बाद ये ट्रिटनी कॉलेज जो कैम्ब्रिज का था वहाँ आ गए। 18 साल के थे, वहाँ उन्होंने फ़िलासफ़ी पढ़ी और मज़ेदार बात यह कि इनकी जो स्ट्रेंथ थी वो नज़र आई उसी वक्त ही और डिस्टिंक्शन के साथ फ़िलासफ़ी में उन्होंने क्लियर किया और उसके बाद उनको एज ए फेलो की ऑफ़र भी हो गई। उससे कबल मगर वो ब्रिटिश एम्बेसी पेरिस चले गए, वो ज्वाइन कर लिया कुछ महीनों के लिए। एनीवे 1894 में इनकी शादी हुई। अच्छा, मज़ेदार बात है कि इनकी चार बार शादी हुई। तो इनकी जो पहली वाइफ थी उनका नाम एलिया परशल स्मिथ था। एलिया परसल स्मिथ के साथ इनकी ज़िंदगी कुछ अरसे रही। इस दौरान जब शादी के बाद ये एक जगह थी हेलेस्मेयर, वहाँ मुंतकिल हो गए और सोशल फ़िलासफ़ी के हवाले से और डेमोक्रेसी के हवाले से पढ़ते रहे।
नाइनटीन हंड्रेड में ये हुआ कि वो किसी रीज़न से पेरिस आए, वहाँ पर एक मैथमेटिकल कॉन्फ्रेंस थी वो अटेंड करने के लिए। यहाँ उनकी उनका एक्सपोजर पियानो से हुआ, जो कि एक इटालियन मैथमेटिशियन थे, उससे ये खासे मुतासिर हुए और उन्होंने उसके बाद अपनी पहली किताब द प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिक्स लिखी। अच्छा दोस्तों, उसके बाद कुछ ज़िंदगी उनकी कुछ और मुख्तलिफ तरीके से नज़र आती है, क्योंकि ये वो ज़माना है जब फर्स्ट वर्ल्ड वार आ गई थी और उन्होंने एक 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 लॉ था कि मिलिट्री में दो साल के लिए आपको सर्विसेज देनी ही पड़ेगी, यानी लॉ में शामिल होना पड़ेगा। ये एक पाबंदी लगाई हुई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, जिसके ख़िलाफ़ उन्होंने एक बुकलेट लिखी या आर्टिकल लिखा, जिसके नतीजे में उनको हंड्रेड पाउंड का फ़ाइन भरना पड़ा। बल्कि इस दौरान जब उनको ट्रिनिटी कॉलेज से ऑफर हुई थी लेक्चरशिप की, वो भी उनके हाथ से गई। अच्छा, इसके बाद हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से उनको एक चांस मिला, लेकिन हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में भी वो नहीं जा सके, कुछ और मसाइल रहे उनके साथ। इस दौरान उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के लेक्चर्स दिए जो पब्लिश नहीं हो सके क्योंकि मिलिट्री की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस रही उनके लिए। बाद में वो एक किताब आई उनकी पॉलिटिकल आइडियल्स के नाम से नाइनटीन एटीन में, जो खासी पॉपुलर हुई। अच्छा, इसी दौरान नाइनटीन एटीन में उनको सिक्स मंथ की इम्प्रिजनमेंट भी मिली, क्योंकि उन्होंने ट्रिब्यूनल में कोई आर्टिकल लिखा था जो मॉरल वैल्यूज़ के हवाले से या पॉलिटिकली बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल था। आ, इसके बाद इनकी नई एक किताब नाइनटीन ट्वेंटी वन में, बल्कि उससे क़ब्ल नाइनटीन नाइनटीन में एक किताब उनकी इंट्रोडक्शन ऑफ मैथमेटिकल फिलोसफी आई। अच्छा, मज़ेदार बात यह कि इंट्रोडक्शन ऑफ मैथमेटिकल फिलोसफी उन्होंने प्रिजन में लिखी जब वो जेल में थे। उसके बाद एनालिटिक्स ऑफ माइंड आई जो नाइनटीन ट्वेंटी वन में थी, और ये वो लेक्चर थे जो उन्होंने लंदन में दिए। नाइनटीन ट्वेंटी में इनका जाना रशिया हुआ, क्योंकि वो रशिया में देखना चाहते थे कि नाइनटीन सेवनटीन के इलेक्शन के बाद, या सॉरी कम्युनिज्म की रेवोल्यूशन के बाद किस किस्म का माशरा डेवलप हुआ है। उसी दौरान उसी साल फिर वो चाइना गए और वहाँ जो यूनिवर्सिटी ऑफ पेकिंग यूनिवर्सिटी जो थी वहाँ फिलोसफी पे के लेक्चर्स दिए। नाइनटीन ट्वेंटी वन में उनकी डिवोर्स हुई, फिर उनकी ज़िंदगी में दूसरी खातून आई, उनका नाम मिस डोरा ब्लैक था। नाइनटीन ट्वेंटी सेवन से नाइनटीन थर्टी फाइव तक इनका साथ रहा। इन्होंने इस दौरान एक स्कूल भी बनाया जहां बच्चों को स्पेशली यंग चिल्ड्रंस के लिए। और फिर नाइनटीन थर्टी फाइव में इनकी डिवोर्स हुई और फिर इनकी तीसरी शादी हुई पेट्रिशिया हेलन स्पेंसर से। ये सिलसिला चलता रहा। उसके बाद फिर ये यूनाइटेड स्टेट आ गया। यूनाइटेड स्टेट की जो लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ थी वहाँ ये लेक्चर्स देते रहे। मोरालिटी के ऊपर जो इनके कुछ लेक्चर्स थे उसके ऊपर खुसूसन खासी क्रिटिसिज्म हुआ और इनको न्यूयॉर्क जो कॉलेज था, सिटी ऑफ न्यूयॉर्क जो था, वहाँ से कुछ पाबंदियाँ लगी, जिसकी वजह से ये लीगल इश्यूज़ में उलझे। तो इनकी ज़िंदगी जो है दोस्तों पूरी की पूरी आपको एक फ़ाइट के साथ एक फ्री विल की ज़िंदगी नज़र आएगी कि एक आदमी जो आज़ादाना ज़िंदगी गुजार रहा है और पूरा खुलकर पूरी सोसाइटी के ऊपर हर डायमेंशन के ऊपर लिख रहा है। इन तमाम बातों के अलावा कि जो मसाइल इनकी ज़िंदगी में थे वो तो थे ही, मगर बहुत कुछ मिला भी। इन्हें रॉयल सोसाइटी का के, के फेलो ये अपॉइंट हुए नाइनटीन ए में, नाइनटीन ज़ीरो एट में, फिर री इलेक्ट हुए ट्रिनिटी कॉलेज के अंदर नाइनटीन फोर्टी फोर में। इनको सिल्वेस्टर मॉडल सॉरी सेलेस्टर मेडल मिला रॉयल सोसाइटी की तरफ से 1934 में, मॉर्गन मेडल मिला लंदन मैथमेटिकल सोसाइटी से, और फिर बिलाखिर 1950 में लिटरेचर का नोबेल प्राइज़ मिला। ये इनकी ज़िंदगी का एक क्विक रिव्यू था। मैं चाहता हूँ कि एक छोटा सा क्लिप भी आप देख लीजिए ताकि हमारा उनसे एक फिजिकल एक तरह से कांटेक्ट हो जाए और हमें समझ में आए कि Bertrand Russell कैसे थे। उसके बाद फिर हम चलते हैं और देखते हैं कि क्या लिखा था उन्होंने इस आर्टिकल में जिसकी धूम सारी दुनिया में हुई, Why I am not a Christian.
One last question. Suppose, Lord Russell, this film were to be looked at by our descendants, like a Dead Sea Scroll in a thousand years' time. What would you think it's worth telling that generation about the life you've lived and the lessons you've learnt from it?
I should like to say two things, one intellectual and one moral. The intellectual thing I should want to say to them is this. When you are studying any matter or considering any philosophy, ask yourself only what are the facts and what is the truth that the facts bear out. Never let yourself be diverted either by what you would wish to believe or by what you think would have beneficent social effects if it were believed. But look only and solely at what are the facts. That is the intellectual thing that I should wish to say. The moral thing I should wish to say to them is very simple. I should say, love is wise, hatred is foolish. In this world, which is getting more and more closely interconnected, we have to learn to tolerate each other. We have to learn to put up with the fact that some people say things that we don't like. We can only live together in that way. And if we are to live together and not die together, we must learn a kind of charity and a kind of tolerance, which is absolutely vital to the continuation of human life on this planet.
Welcome back दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि Bertrand Russell से आपकी मुलाकात आपको अच्छी लगी होगी, आपका अंदाज़ा हो गया होगा कि रियल लाइफ में कैसे थे। Why I am not a Christian बिल्कुल ऐसा ही मामला है दोस्तों जैसा कि कोई कहे कि why I am an atheist, जैसे कि आपको याद होगा भगत सिंह का आर्टिकल था, uh, बिल्कुल इसी तरह जॉन स्कॉट का आर्टिकल था why I am a Christian, बिल्कुल ऐसे ही इब्ने वरखा ने लिखा था एक आर्टिकल Why I am not a Muslim, इसी तरह why I am a Hindu Shashi Tharoor ने लिखा था। तो ऐसे आपको बहुत से आर्टिकल मिलेंगे। Why I am not a secularist William Connolly ने लिखा था। तो ये एक पूरी की पूरी आपको लगता है कि जैसे कि एक फ्रेंचाइज बन गई है बाद में, मगर 1927 का ये जो आर्टिकल है ये उस ज़माने के लिहाज से हमें देखना है। हमें ये सोचना है कि 1927 का वो कौन सा दौर है जिसमें जिस दौरान ये, क्योंकि ये आर्टिकल उन्होंने लिखा था मार्च सिक्स नाइनटीन ट्वेंटी सेवन और प्रेजेंट किया था टाउन हॉल बैट्रिसिया में, जो South London branch National Secular Society की थी, उन्होंने इसको सपोर्ट किया था और ये लेक्चर उन्होंने उन्होंने वहाँ दिया था। बाद में ये बुकलेट की फॉर्म में, जैसे कि मैंने कहा था कि पब्लिश हुआ और फिर बार बार पब्लिश होता चला गया और इस पर बहुत बहस हुई उस दौर में। थोड़ी सी बात कर लेते हैं इसमें। सबसे पहले जो उन्होंने बात शुरू की वो ये कि why I am not a Christian में कि क्रिश्चियन का मतलब क्या है। इसमें सबसे पहला इंपॉर्टेंट लफ्ज़ यही है, क्रिश्चियन का मतलब क्या है। उमूमी तौर पर हम समझते हैं कि क्रिश्चियन का मतलब ये है कि क्रिश्चियंस वो होते हैं जो एक अच्छी लाइफ गुजारना चाहते हैं। ये बड़ा लूज मतलब है। ये कहते हैं ये कहते हैं कि ऐसा नहीं है, बुद्धा को मानने वाले या कन्फ्यूशियस को मानने वाले या इस्लाम के मोहम्मदियन, वो सब के सब अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, यानी मॉरली एक अखलाकी तौर पर अच्छी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। तो इसका मतलब ये है कि वो उसके लिए ये डेफिनेशन क्रिश्चियन की नहीं है। हाँ, वो कहते हैं कि अगर हम पहले पिछले दौर में चले जाएं, उस दौर में चले जाएं, वो दौर जब हम सेंट अगस्टिन का दौर था या सेंट थॉमस एक्विना का दौर था, उस दौर में जाकर देखें तो हमें ज़्यादा यानी फुल्ली ब्लडेड डेफिनेशन मिलती है क्रिश्चियन की। क्यों? इसलिए कि वहाँ पर हम देखते हैं कि वो बाज़ाब्ता इस बात पर डिबेट करते हैं। फॉर एग्जांपल सेंट अगस्टिन का उन्होंने चूँकि रेफरेंस दिया है तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ सेंट अगस्टिन का, कि आपको पता ही होगा यकीनन। सेंट अगस्टिन जो है वो आ, आ, इनका इनको हम ऑरेलियस अगस्टिन भी कहते हैं या ऑगस्टिन ऑफ हिपो भी कहते हैं। ये अल्जीरिया से थे, तीन सौ चौवन में पैदा हुए थे, 354 में, और 430 में इनकी डेथ हुई थी। क्लासिकल थियोलॉजियन जो थियोलॉजी जो थी उसको उन्होंने प्लेटो के जो की जो की जो पूरी की पूरी फिलॉसफी थी उसके साथ अडॉप्ट करने की कोशिश की थी। ये कह सकते हैं कि जो सेंट अगस्टिन हैं उन्हीं की वजह से एक modern Roman Catholic ideology develop हुई या प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियनिटी डेवलप हुई। मैं तो अक्सर बल्कि सोचता हूं कि क्रिश्चियनिटी को सिक्योर करने में सेंट अगस्टिन का कितना बड़ा रोल है। जब तीसरी चौथी सदी के अंदर उन्होंने इसको प्लेटो के फिलोसफिकल सारे के सारे स्ट्रक्चर से मिलाया तो क्रिश्चियनिटी की उम्र बढ़ गई, ऐसा कैसे कहा जा सकता है। बिल्कुल ऐसी तरह इसी तरह इन्होंने एक और मिसाल दी सेंट थॉमस एक्विना की। सेंट थॉमस एक्विना का भी एक छोटा सा बता देता हूं मैं आपको। सेंट थॉमस एक्विना जो थे वो मिडिवल दौर के थे, बारह सौ चौबीस में पैदा हुए, बारह सौ चौहत्तर में उनकी डेथ हुई थी। ये असल में दौर है सोशलिस्टिक फिलॉसफी का।
ये जो मे बी एक्सेंट इसका सही कर लीजिएगा आप, स्कॉलेस्टिक या सोशलिस्टिक फिलॉसफी जो थी वो थी जिसके अंदर हम बाज़ाब्ता एक एनालिटिक एनालिसिस करते हैं फिलोसफिकल रिलीजन की। ये मजहबी लोग थे तो जाहिर बात है ये बहुत ही एनालिसिस फिलोसफिकली करके उसको गॉड की एग्जिस्टेंस को बा, बाज़ाब्ता आर्गूमेंट्स के ज़रिए से प्रूफ करते थे। इसीलिए हम कह रहे हैं कि फुल ब्लेडेड इसके मीनिंग्स थे, इसका इसका मतलब था कि ये क्रिश्चियंस थे क्योंकि वो उसके ऊपर बहस कर रहे थे गॉड की एग्जिस्टेंस के ऊपर या जीसस की तालीम के ऊपर। तो ये जो थे हमारे सेंट थॉमस एक्विनस जो थे, इनका मामला ये था कि इन्होंने जो अरिस्टो की जो फिलॉसफी थी उसको मर्ज किया आ, सारी क्रिश्चियनिटी के अंदर और यूं एक नई शक्ल डेवलप की। तो आप देखिए किस तरह से अरस्टो डेवलप अरस्टो अडॉप्ट का अरिस्टोटल जो फिलॉसफी है वो अडॉप्ट कर रही है, कैसे प्लेटो की फिलॉसफी चौथी ईस्वी में शामिल होती है और किस तरह से क्रिश्चियनिटी को लाइफ मिलती है। हमारे जो सेंट थॉमस एक्विना थे, इन्होंने तो बाज़ाब्ता साबित किया था कि गॉड के एग्जिस्टेंस को कई एक पॉइंट से कि मूविंग ऑब्जेक्ट के ज़रिए से, कॉज एंड इफेक्ट के ज़रिए से, कॉन्टिंजेंसी के ज़रिए से, argument from a degree up to certain level या from final cause and end से। तो कई एक लेवल के ऊपर कई एक फिलोसफिकल डिबेट के जरिए से इन्होंने गॉड के एग्जिस्टेंस को साबित किया था। तो ये कह रहे हैं कि ये लूज बात नहीं है जब हम बात कर रहे हैं क्रिश्चियन की, आज के दौर की बात नहीं है, लेकिन आज के भी कुछ पैरामीटर है टू बी ए Christian. तो हम मिडिवल दौर से आज के दौर में यानी 1927 के दौर के आसपास आ जाते हैं और कहते हैं कि क्रिश्चियन की डेफिनेशन क्या है। एक छोटे से ब्रेक के बाद आते हैं और फिर बात आगे कर लेते हैं।
Life is precious and health is the greatest gift. The best investment you can ever make is in your own health and life. Take steps now for your health and life concerns, which includes drug and dental insurance, travel insurance, critical illness, disability income insurance, and super visa insurance. We also provide life insurance, RESP, RRSP, and segregated funds.
To make the informed decision, contact Babar Chughtai, your health benefit advisor at 416-816-9210. It's 416-816-9210.
Are you looking for a different type of realtor? Meet Sohail Khan, broker owner of Century 21 Innovative Realty Incorporated. You don't need to know a lot about real estate, but you do need to know Sohail Khan, who knows a whole lot about real estate. He knows contracts, negotiations, research, he knows the market, and he really knows the area. When it comes to real estate buying or selling, Sohail Khan is a know-it-all. Get to know Sohail Khan, 416-822-0305 or at sohailkhan.ca.
Experience excellence.
Welcome to Soho's Fashion Studio, a wonderland of designer and bridal couture, where our in-house designers will design your dream dress and our fashion houses in Pakistan will create it. Find casual to luxury fabrics under one roof. Quality is our number one priority. We are open Tuesday to Sunday, 12:30 to 7:30. Shipping internationally and within Canada is also available. Visit us at 2275 Britannia Road West, Mississauga, Unit 15, or call us at 647-967-0351.
If you are looking for a dedicated and honest real estate agent, then meet Wasif Khan, servicing the community for years in resale and pre-construction projects. Sell your property in top dollars with TV, radio, social media, and MLS marketing. We also help with mortgages.
For all your real estate needs, contact me at 647-786-8765 or visit wasifkhan.ca.
Team Farhan mortgage solutions आपकी खिदमत में पेश पेश। पंद्रह साल तजुर्बे के हामिल, आपकी जरूरियात और मर्जी के ऐन मुताबिक कारोबारी, रिहायशी, तामीराती और ज़रई मॉर्गेज सर्विसेज। हमारा कम तरीन mortgage rate. Team Farhan.
At Team Farhan, we're here for all your mortgage needs.
Müşterilerimize iyi ve kaliteli hizmet vermeye özen gösteriyoruz.
ونوفر كل التسهيلات القروض المالية لكل أنواع القروض.
Here at Team Farhan, we have mortgage solutions designed for you.
Team Farhan को एक दफ़ा खिदमत का ज़रूर मौका दीजिएगा। Uh, and this is my personal promise to you, you will not be disappointed.
At
Team Farhan, we have a mortgage solution designed for you.
मजीद मालूमात के लिए 416-569-9294 या फिर विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.teamfarhan.com।
Air Wings Travel and Tours, North America की सबसे बाएतमाद और फास्टेस्ट एयर ट्रैवल सर्विसेज। 25 साल का तजर्बा लिए लातादाद अफोर्डेबल ट्रैवल डील्स के साथ excellence in customer services on just one phone call. ये है Air Wings Travel and Tours. For booking call now 1-855-247-9464 और 905-272-2300। Air Wings Travel and Tours.
Consumer Choice Award recipients and GTA's top-ranked service provider, Dixie Electronics, authorized dealer of all major companies. Shop with a peace of mind and low prices are always guaranteed.
I promise best customer service and lowest prices in GTA because we beat prices from all major stores and small stores. At Dixie Electronics, our motto is we sell quality and deliver confidence.
Dixie Electronics and Appliances, 5120 Dixie Road, Unit 11, Mississauga. Phone number 905-625-5900.
Welcome back दोस्तों। तो हम बात कर रहे थे कि Christian की डेफिनेशन क्या है, एक क्रिस एक Christian होने का मतलब क्या है। तो अगर हम उसको कह रहे हैं, ये जो हमारे Bertrand Russell हैं वो कह रहे हैं कि अगर हम लूज डेफिनेशन पर भी जाएं, उस दौर के लिहाज से भी डेफिनेशन में जाएं, तो कम से कम दो बातों का तो होना ज़रूरी है। एक तो ये खुदा की एग्जिस्टेंस का, कि आपका यकीन होना चाहिए कि गॉड एग्जिस्ट करता है। दूसरा इमोर्टलिटी के ऊपर, कि आप इस बात पर यकीन करें कि ज़िंदगी कभी ख़त्म नहीं होती है, ज़िंदगी रहती है, यानी बादुल मौत ज़िंदगी जो है उसकी मौजूदगी पर भी आप यकीन रखें। ये क्रिश्चियनिटी की दो इनिशियल पॉइंट्स वो कहते हैं, इस पर आप ज़रूर यकीन रखें और ये ज़रूरी है। फिर आगे इसी पैराग्राफ में वो लिखते हैं, कहते हैं कि अगर आप ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आप आप देखेंगे कि आप कह सकते हैं कि वो ये एरिया है पूरा का पूरा क्रिश्चियंस का और ये एरिया है पूरा, वो ठीक है, मगर उसमें ये कम अज़ कम होना ज़रूरी है, यानी डेफिनेशन के अंदर ये मेजर पॉइंट होना ज़रूरी है कि अगर एक पूरी पूरा मास भी Christian है तो उन्हें कम अज़ कम एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के ऊपर उनका यकीन होना ज़रूरी है और उनको इमोर्टलिटी के ऊपर भी यकीन होना ज़रूरी है कि ज़िंदगी बादुल मौत भी रहेगी, यानी ज़िंदगी कभी ख़त्म नहीं होती है। और दूसरी बात जो और भी ज़रूरी है एक Christian होने के लिए वो ये, क्योंकि ये दो बातों का तो मोहम्मदियन यानी मुस्लिम्स भी यकीन करते हैं और बुद्धास वाले भी यकीन करते हैं और, और मज़हब के भी लोग यकीन करते हैं, हिंदू भी किसी हद तक भी यकीनन यकीन, इस बात पर यकीन रखते हैं। तो दूसरी अहम बात जो है वो है क्राइस्ट की, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की, कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मोस्ट वाइसेस्ट, मोस्ट विजडम वाला और, और, और सबसे अच्छा इंसान समझा जाए अगर तुम Christian हो तो। वो कह रहे हैं कि ये दूसरी बात का भी होना ज़रूरी है। ये कहते हैं खुद अपने बारे में यहाँ पर कि मैं अपने आप को Christian इसलिए नहीं कहता हूँ क्योंकि मेरा इन दोनों बातों पर ईमान नहीं है, ना तो मैं इस बात पर ईमान करता हूँ कि गॉड एग्जिस्ट करता है या इंसान हमेशा रहेगा, और ना ही मैं इस बात पर यकीन करता हूँ कि Christian के, के हमारे जो जीसस हैं वो बेस्ट और वाइसेस्ट है। वो कहते हैं कि हाँ, up to certain degree of moral goodness हम कह सकते हैं कि या उनको एक हाईएस्ट डिग्री ऑफ मोरालिटी के हवाले से हम कहा जा कहा जा सकता है उनके बारे में, लेकिन ये कहना कि वो is best, you know, वो कहते हैं इस पर मैं यकीन नहीं करता क्योंकि इसके ऊपर मेरी कंजर्वेटिव, इसके ऊपर मेरे कुछ आ, मेरी अपने ओपिनियंस हैं। आगे ये कहते हैं कि जहाँ तक एक और भी है, ओल्ड डेज में हम इस बात पर भी पुराने दौर में यकीन करते थे कि Christian वो हैं जो दोज़ख पे यकीन रखते हो, यानी हेल की फायर के ऊपर यकीन रखते हो, तो ऐसा भी नहीं है। वो कहते हैं कि ये बात थोड़ी सी लूज़ है, वो अपने इसी आगे कहते हैं, कहते हैं ये बात ज़रा सी लूज़ है क्योंकि अब आज के दौर में इसको हम क्राइटेरिया नहीं बनाते हैं। बहुत से क्रिश्चियंस कहते हैं भाई हेल की फायर जो है वो ज़रूरी नहीं है बीइंग अ Christian, क्योंकि आज का जो बीइंग अ Christian होना या आज का आज के दौर में Christian होने के लिए It's more like act of parliament सियासी अंदाज में एक जुमला इन्होंने कह दिया। इन्होंने कहा है कि प्राइवी काउंसल्स जो होती है वो डिसाइड करती हैं, या फिर आर्ची आर्चबिशप कैंटरबरी और आर्चबिशप ऑफ यॉर्क ये डिसाइड करते हैं कि आप Christian हैं। तो उसमें कहते हैं कि हेल के मामले को आप पीछे छोड़ सकते हैं, दैट्स फाइन। आगे जाते हैं वो एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के ऊपर। अब यहाँ पर एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के ऊपर जब वो डिबेट करते हैं तो ये कहते हैं कि ये एक बड़ा क्यूरियस किस्म का एक डॉगमा है, यानी ये एक बिलीफ का सिस्टम है कि साहब खुदा मौजूद है। उसके लिए कई एक बातें हैं जिस पर कहेंगे हम डिस्कस कर सकते हैं, कई एक आर्गूमेंट्स आते हैं against the existence of God. For example, पहली बात उन्होंने शुरू करी अगले पैराग्राफ से, द फर्स्ट कॉज आर्गूमेंट। कहते हैं फर्स्ट कॉज आर्गूमेंट को देख लीजिए। फर्स्ट कॉज आर्गूमेंट जो है वो इट्स मोर लाइक के अगर आप किसी थियोलॉजियन से या किसी मजहबी इंसान से बात करें तो वो ये कहेगा कि भाई दुनिया में जो कुछ भी खुदा ने पैदा किया है असल में उसका एक कॉज है, एक रीज़न मौजूद है। तो ये कहते हैं कि अच्छा अगर ऐसा है तो उसको एक चेन की फॉर्म में हम देखते चले जाते हैं, तो वो you go ultimately first cause को फॉलो करते चले जाए तो वो सिलसिला जाकर खुदा से मिल जाता है। तो फिर सवाल खुदा पर पैदा हो जाता है कि खुदा की मौजूदगी का कॉज क्या है। यहाँ पर आकर बात रुक जाती है और उसके बाद कहने लगे कि उस बात की वैलिडिटी ख़त्म हो जाती है। साइंस और फिलोसफर्स, साइंस साइंस के जहन के लोग और फिलोसफर जो है वहाँ आकर बात को रोक देते हैं और कहते हैं मेरा ख्याल है इस डायलॉग को रोक ही दिया जाए तो अच्छा है, क्योंकि इसकी वाइटैलिटी कुछ है नहीं कि फिर खुदा की मौजूदगी का क्या रीज़न है अगर इंसान का फलां रीज़न है या दुनिया की हर चीज़ का एक रीज़न मौजूद है। आगे जाकर उन्होंने एक किताब है जॉन स्टॉट की मिल्स, जॉन स्टॉट मिल्स की ऑटोबायोग्राफी, उसका उन्होंने रेफरेंस दिया। वो कहते हैं कि जब मैं 18 साल का था और मैंने किताब पढ़ी तो मैं एक जगह रुक गया। वो कहने मैं टीनेजर था, लेकिन उसमें जॉन स्टॉट मिल के फादर ने उनसे कहा कि भाई ये जो सवाल है हु मेड मी, इसका आंसर नहीं दिया जा सकता, क्योंकि उसके फौरन बाद अगला सवाल ये आ जाता है हु मेड गॉड, कि खुदा को किसने बनाया। तो कहते हैं ये एक इंतहाई लूज किस्म की की आर्गुमेंटेशन है, इसका कोई जवाब नहीं बनता है। और अल्टीमेटली वो बात बिल्कुल हिंदू लिटरेचर पे चले जाती है कि भाई दुनिया कैसे आई, तो साहब दुनिया जो है वो तो दुनिया जो है वो किस तरह से अपनी जगह कायम है, तो साहब वो इसलिए कि वो उसके नीचे एक एलिफेंट है उसके ऊपर है, और एलिफेंट के नीचे क्या है साहब, उसके नीचे कछुआ है यानी टर्टल है, और फिर टर्टल के नीचे क्या है साहब, उसके नीचे एक और टर्टल है, तो फिर at the end of the turtle क्या है, तो there is nothing, suppose why not we change the subject. तो सब्जेक्ट को चेंज कर दिया जाए तो सब्जेक्ट की वाइटैलिटी जो होती है, जो उसकी जो एक एक जो उसकी आर्गूमेंट्स हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, तो कोई रीज़न बचता नहीं है। तो वो ये कह रहे हैं कि ये जो, और फिर सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर ये भी पैदा हो जाता है कि जब अगर डायलॉग इसी किस्म के हैं तो क्यों नहीं हम इस बात पर यकीन कर लें कि भाई जब हम ये कह रहे हैं कि दुनिया की कोई बिगिनिंग होगी तो हम यही समझ लें कि भाई दुनिया हमेशा से ही मौजूद है, या हम फर्स्ट कॉज के पीछे को हम इस तरह से ट्विस्ट कर सकते हैं। वो कह रहे हैं it's a poverty of imagination. जब हमें एक चीज़ का के फर्स्ट कॉज का पता ही नहीं है, there is no reason to go behind it.
अब आगे जाकर ये नेचुरल लॉ आर्गूमेंट के ऊपर आते हैं, यानी ये इनका अगला हिस्सा है जिसके अंदर उन्होंने नेचुरल लॉज के हवाले से बात की। यहाँ पर वो न्यूटन के हवाले से बात करते हैं। वो कहते हैं यहाँ पे कि थोड़ी देर के लिए वो कहते हैं कि हम अगर इन जनरल बात करें कि जब पुराने दौर में एक बात हुआ करती थी तो बड़े फिक्स किस्म के आर्गूमेंट्स दिए जाते थे कायनात की मौजूदगी के या नेचुरल लॉज की मौजूदगी के। जब 18वीं सदी के बाद हम देखते हैं कि साइंस की एक तब्दीली आती है और न्यूटन के लॉ आ जाते हैं, तो एक अथॉरिटी जो है फिर खुदा को दे देते हैं कि खुदा ने असल में एक पर्टिकुलर फैशन के अंदर दुनिया को बनाया है। वो that is what the gravitational force is, कि उस ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से तमाम सैयारे सूरज के इर्द गिर्द घूम घूम रहे हैं। और फिर बात आगे गई तो उन्होंने कहा कि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड फैशन के अंदर फिर आइंस्टाइन की थ्योरी आ गई, तो उसको भी उसी तरह से जज जज कर लिया गया कि हाँ भाई खुदा की तरफ से एक अथॉरिटी आई थी जिसने उस फैशन के अंदर तमाम प्लैनेट्स को रखा हुआ है। अब वो कह रहे हैं कि सवाल ये नहीं है, वो कह रहे हैं कि अगर मैं बात करूंगा तो फिर बात आगे चलेगी। बहरहाल ये मैथमेटिकल फिलोसफर भी थे, इन्होंने कहा कि मैं इस मौजू पर बात नहीं करना चाहता कि आइंस्टाइन क्या कह रहे हैं, मुझे इस मौजू पर बात करनी है जो फैशन वाली बात है कि ये यूनिफॉर्म फैशन का कॉन्सेप्ट क्या है। वो कहते हैं कि अगर आप कायनात का मुताला करें तो आप देखेंगे कि सैयारों और सितारों के दरमियान फासले जो हैं वो एक मखसूस फासले नहीं हैं, कहीं छोटे फासले हैं, कहीं ज़्यादा फासले हैं, वो बड़े डिस्टेंसेस हैं, या एटॉमिक मूवमेंट जो है ना वो मुख्तलिफ नज़र आती है आपको। आपको समझ में आता है कि ये चीज़ें जो हैं वो असल में डिज़ाइन हुई भी हैं, ये एक स्टेटिस्टिकल बैलेंस है जो मौजूद है वहाँ पर। ये स्टेटिस्टिकल जो एवरेज है ये असल में रैंडमली डेवलप हुआ है और उसकी वजह ये नहीं कि वो किसी लॉ के ज़रिए से प्रोड्यूस हुआ है, बल्कि वो एक स्टेटिस्टिकल एवरेज जो है वो बिल्कुल ऐसा ही है जैसा कि अगर आप डाइस जो लूडो हम खेलते हैं, छक्का जब डालते हैं तो कहते हैं आप 36 टाइम के अंदर दो बार छक्के तो छक्का आपको मिल ही जाएगा, सिक्स जो है वो दो टाइम मिल जाएगा। मगर अगर हम इसको ये कहें कि ये एक लॉ है कि साहब 36 बार फेंकेंगे तो दो बार जरूर मिलेगा, तो ऐसा नहीं है, दो से ज्यादा बार भी मिल सकता है, दो से कम भी मिल सकता है, बट ऑन एवरेज एक स्टेटिस्टिकल एवरेज ये है कि दो बार छक्का आ जाता है अगर आप 36 टाइम उसको फेंकें। तो ये कहते हैं कि ये जो ये जो एक जो पूरा का पूरा एक हम आर्गूमेंट करते हैं, ये इसकी कोई वैल्यू बचती नहीं है। ये आगे जाकर डायलॉग करते हैं इसको इस तरह से, ये कहते हैं कि हमें समझना चाहिए कि इंसान जो लॉ बनाता है और जो नेचर लॉ बनाती है उसके दरमियान की कंफ्यूजन में हम फंसे हुए हैं। वो कहते हैं देखिए ह्यूमन लॉ जो है उसमें ह्यूमन कमांड कर रहे हैं कि आपको उस तरफ जाना है या नहीं जाना, वो आपको फॉलो करना नहीं फॉलो करना ये आपकी मर्जी है, मगर ह्यूमन लॉ बनाए जाते हैं। जबकि नेचुरल लॉ जो है वो असल में एक चीज़ ऑलरेडी डेवलप्ड है, अब आपको लॉ उसके उसके लॉ को फॉलो करना है। तो फिर वहाँ ये सवाल उठा लेते हैं, ये कहते हैं कि साहब अगर ऐसी बात है तो फिर खुदा ने वही मखसूस लॉ क्यों बनाए जो नेचर हमें इस वक्त नज़र आ रही है अपने इर्द गिर्द। तो उसका जवाब ये भी हो सकता है कि साहब वो अपनी खुशी के खातिर किया उन्होंने, तो फिर अपनी खुशी के खातिर किया तो उन्होंने कुछ और क्यों नहीं बना दिया, कुछ और लॉ क्यों नहीं क्रिएट किए? अच्छा, अगर वो क्रिएट किए तो फिर उसको फॉलो क्यों कर रहे हैं? अब इसमें एक अच्छी खासी लंबी बहस है। वो कह रहे हैं कि असल में खुदा की पोजीशन इंटरमीडिएट नज़र आ रही है, वो खुद उस लॉ को फॉलो करने पर मजबूर हैं। ये बिल्कुल सही बात है, सूरज मशरिक से ही निकलेगा, मगरिब से तो निकाल नहीं सकते। तो वो लॉ को जब फॉलो कर रहे हैं तो उनकी अपनी पोजीशन इंटरमीडिएट है। तो इसका मतलब ये है कि नेचर के लॉज पहले हैं, फिर खुदा की पोजीशन है। तो क्या खुदा के पीछे कोई और सुपीरियर पावर है जिसने खुदा को इंडिकेट किया कि भाई लॉ को ऐसे बनाना है, नेचर को ऐसे बनाना है? तो इस, इस तरह की यहाँ पर खासी डिस्कशन मौजूद है। थोड़ा बहुत ये एक लाइट मूड में भी बात करते हैं। ये कहते हैं कि ये मज़ेदार बात ये कि ये लॉस चेंज भी हो जाते हैं। जब आप आर्ग्यू करते हैं किसी थियोलॉजियन से या किसी मजहबी आदमी से, तो जब आप पिछले दौर में चले जाते हैं तो वो बहुत ही जिसे कहते हैं कि हार्ड और बहुत ही इंटेलेक्चुअल्स होते हैं जो बहुत you know God के लॉज के ऊपर सख्त लहजे में बात करते हैं। लेकिन फिर हम देखते हैं कि आज के दौर में जब हम आ जाते हैं तो फिर वो चीज़ें चेंज भी हो जाती हैं, बल्कि उन लॉ से बात हटकर मोरल्स की तरफ चले जाती हैं कि जो वेगनेस मोरल सोसाइटी की नज़र आती है हमें रिलीजन की तरफ से, उसकी तरफ बात ज़्यादा चली जाती है। आगे जाकर उन्होंने फिर आर्गूमेंट, जो नेक्स्ट इनका पैराग्राफ है वो है आर्गूमेंट फ्रॉम डिज़ाइन के हवाले से। आर्गूमेंट फ्रॉम डिज़ाइन भी बड़ा बड़ा इंटरेस्टिंग है दोस्तों। इसमें यहाँ ये कहते हैं कि ज़रा सा हम देखें जो कायनात का डिज़ाइन है उसके हवाले से, या ओवरऑल वर्ल्ड का या दुनिया का जो डिज़ाइन है उसके हवाले से, तो कहते हैं कि उमूमी तौर पर इसके बारे में कहा जा, जाता है, थियोलॉजियंस कहते हैं कि साहब this is what the best world is, जो कुदरत ने पैदा की, और वो बेस्ट वर्ल्ड जो है वो इस लिहाज से पैदा की ताकि उस एक बेस्ट जिसे कहते हैं स्पीशीज पैदा की। अब सवाल उठाया इन्होंने, उन्होंने कहा कि साहब वो जो रैबिट की टेल है वो इसलिए है क्योंकि रैबिट को अगर आप शूट करना चाहें तो आसानी से मार सकते हैं क्योंकि उसकी टेल आपको नजर आ जाती है, ये जो भी शूटर्स जो उसको मारते हैं। अगर हम इसी की ओपिनियन रैबिट से लें तो वो शायद कहेगा कि यार ये बेस्ट वर्ल्ड मेरे लिए तो नहीं है, यानी उसकी ओपिनियन इसके मामले में दूसरी होगी। फिर आगे जाकर उन्होंने वॉल्टेयर की बात की कि वॉल्टेयर साहब ने कहा था कि जो नाक है उसके लिए चश्मा के लिहाज से नाक को बनाया गया है कि नाक के ऊपर चश्मा बिल्कुल फिक्स हो जाता है। ये बिल्कुल इस तरह की एक पैरोडी है जो वॉल्टेयर की तरफ से भी हमको मिल जाती है। अब इसके बाद उन्होंने आगे बहस की, उन्होंने कहा कि साहब एडॉप्टेशन के ऊपर चलिए, डॉर्विन की थ्योरी के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि साहब असल में बात दूसरी तरफ थी कि एडॉप्टेशन के लिहाज से चीज़ें बनी, यानी जो जो इन्वायरमेंट था उसके लिहाज से स्पीशीज़ को एडॉप्ट करना पड़ा ताकि वो उसमें सर्वाइव कर सकें। वो उस हवाले से एक जनरल डिस्कशन आई। मगर उन्होंने फिर आगे जाकर इसमें एक बहुत ही सख्त नुक्ता उठाया। उन्होंने कहा कि एक बहुत ही एस्टोनिशिंग थिंग, एक बहुत ही एक्सट्रीमली सरप्राइजिंग जो इंप्रेशन हमको मिलता है वो ये कि एक पावरफुल, जिसको हम कहते हैं अनलिमिटेड पावर का गॉड है, जिसको हम कहते हैं उसके उसके कंट्रोल में सब कुछ है, या उसको हम कहते हैं ओमनीपोटेंट है या ओमनीसेंस है। ओमनीसेंस ओमनीसेंस का मतलब है जो जो सब कुछ जानता है। उसने मिलियन ईयर्स के बाद ये दुनिया बनाई है, ये है परफेक्ट दुनिया। फिर उन्होंने आगे जाकर एक बात भी कही, उन्होंने कहा कि ये वो परफेक्ट दुनिया है जो परफेक्ट गॉड ने बनाई, जिसके अंदर इन्होंने जोक बनाते हुए कहा कुल क्लक्स क्लैन के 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 जैसे लोग हमको मिलते हैं जो अथॉरिटेरियन थे, जो अल्ट्रा नेशनलिस्ट थे, जो डिक्टेटर थे, जो जो उमूमी तौर पर सुपर रेसिस्ट थे, जो ज्यूश को और मुस्लिम्स को या जो कैथोलिक्स को या होमोसेक्सुअल्स के ख़िलाफ़ उन्होंने एक पूरी मूवमेंट चलाई, या वो फैसिस्ट हमको मिलते हैं। This is what the super world जो उन्होंने। और फिर एक आगे जाकर उन्होंने कहा कि आगे जाकर फिर ये थियोलॉजियंस कहते हैं कि नहीं साहब ये एक परफेक्ट वर्ल्ड है, क्योंकि अगर इसमें ज़रा से भी चेंज आता है, सोलर सिस्टम में चेंज आता है, तो जो प्रोटोप्लाज्म है प्लांट्स का या साइटोप्लाज्म है इंसानों का, वो डिस्ट्रॉय हो सकता है और डीके हो सकता है। तो उन्होंने कहा कि इसमें कहने में क्या बुराई है कि हाँ वो ख़त्म हो सकता है, उसकी एक पर्टिकुलर लाइफ है, मिलियन ईयर्स के बाद अगर वो ख़त्म हो जाता है, वो डीके हो जाता है, तो इससे थियोलॉजियंस को प्रॉब्लम क्यों होती है? इसलिए कहते हैं कि इससे एक डिप्रेसिंग एटीट्यूड डेवलप होता है कि भाई ये लाइफ हमेशा के लिए नहीं है, ये जो कुछ कायनात बनी है वो it's not a perfect world, उसके अंदर सर्वाइव करने के लिहाज से अडॉप्टेशन डेवलप हुई है, और मिलियन ईयर्स के बाद अगर डीके आता है और अगर डैमेज आता है और ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, तो उससे थियोलॉजियंस उस तरफ जाना नहीं चाहते, क्योंकि कहते हैं कि इस पर बात नहीं करें, ये कोई मुनासिब बात नहीं है, बल्कि लाइफ हमेशा रहेगी और अगर उस पर हम बात करते हैं तो फिर वो मौजू दूसरी तरफ निकल जाता है। इस तरह से उन्होंने इसको डिस्कस किया यहाँ पे कि लाइफ को मुस्तकिल रखने से थियोलॉजियंस की फ़िलासफ़ी को या उनकी फ़िक्र को एक एक रुख मिल जाता है। दोस्तों एक ब्रेक के बाद आते हैं, फिर आगे बात कर लेते हैं।
Was your family or business prepared for this financial crisis? Want to learn how I prepare my clients with the essential financial planning pyramid for any financial crisis come their way? Hello, this is Zahid Sayed from Arooj Financial. For your complimentary Zoom or Skype meeting, call my office at 905-624-0008 or visit aroojfinancial.com.
Buying or selling a residential or commercial property is one of the biggest financial decisions most people will make in their life. The real estate lawyers at Alam Law Chambers will guide you through the complete real estate laws to ensure your transaction completes on time.
And your dreams come true. Reliable and affordable. Alam Law.
If you are looking for a reliable, professional, and affordable travel agency in your town, then your search is over. Global Travel and Tours is your personal travel partner. Our dedicated staff at Mississauga, Jeddah, and Islamabad is always ready to make your trip hassle-free, memorable, and cost-effective. We will assist you with hotel reservations, the transportation, visa assistance, and travel insurance. We are the number one pilgrimage specialist for Hajj, Umrah, as well as ziyarat to Iran and Iraq. Global Travel and Tours is a one-stop solution for your travel, immigration, and Forex needs. We are IATA approved agents and an authorized Umrah agent. To book your holiday or Umrah package, please give us a call right now at 1-877-275-3555. We look forward to hearing from you.
जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी।
मुस्लिम वेलफेयर सेंटर के जरिए आप पाकिस्तान के रेगिस्तान में प्यासों को पानी पिला सकते हैं, गरीब बच्चों की तालीम और माली परवरिश कर सकते हैं, बीमारों का मुफ्त इलाज करवा सकते हैं। ज़कात, सदक़ात या फिदिया देने के लिए आज ही हमें फ़ोन करें one eight six six seven five four three one eleven.
At Cityscape, this is how we say, I love you.
Ljubim te.
ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ।
Te iubesc.
Je t'aime. मुझे तुमसे प्यार है।
Я тебе люблю.
Te amo.
我爱你。 Cityscape. Come join Cityscape and fall in love.
Welcome back दोस्तों। अब आगे जाकर Bertrand Russell मोरल आर्गुमेंट्स के हवाले से बात कर रहे हैं डाइटी के, कि वो कह रहे हैं कि खुदावंद की जो मोरल आर्गुमेंट है उसके ऊपर ही पहले बहुत बहस होती रही है। खुसूसन कह रहे हैं कि एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के इंटेलेक्चुअल आर्गुमेंट्स के ऊपर जब हम इमैनुअल कैंट की बात करते हैं तो वो क्रिटिक ऑफ प्योर रीज़न के अंदर उन मेजर जो आर्गूमेंट्स हैं एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के हवाले से उसको डिसरिगार्ड करते और उस करके उन्होंने अपने तौर पर एक आर्गूमेंट दिया। तो उस आर्गूमेंट की उन्होंने बात की। उन्होंने थोड़ा सा इसके ऊपर इमैनुअल कंट के ऊपर तंज भी किया आगे जाके। उन्होंने कहा कि जब हम इमैनुअल जब हम इमैनुअल कंट की इंटेलेक्चुअल मैटर्स के ऊपर डिस्कशन देखते हैं तो हमें बड़े स्केप्टिकल नज़र आते हैं, लेकिन जो ही वो मज़हब की तरफ आते हैं, क्योंकि वो मजहबी भी थे उनका बैकग्राउंड, तो उन मैटर्स के ऊपर उनकी जो जो उनकी इंटेलेक्चुअल थॉट्स हैं वो उन मैक्सिम्स पर, यानी उन शॉर्ट जिसे कहते हैं ना कि नेचुरल ट्रुथ के ऊपर आकर रुक जाते हैं, जिसको हम कहते हैं नहीं जैसे कि action speak louder than than words, that kind of truth के ऊपर आकर वो रुक जाते हैं। बिल्कुल वैसे जैसे कि उनकी माँ, उनके माँ का उन्होंने मिसाल दी इंग्लिश की कि जैसे उनके घुटने में जो अकल है बस वही अकल उनको वहाँ पर भी मिलती है। उन्होंने कहा कि कैंट साहब कहते हैं कि जो राइट और रॉन्ग है उसके हवाले से उन्होंने एक अपनी दलील दी कि वो असल में खुदा की पैदाइश से पहले नहीं था, ये खुदा था जिसने बताया कि ये राइट है, ये रॉन्ग है, ये गलत है, ये सही है। इसको उन्होंने आगे जाकर डायलॉग किया। उन्होंने कहा कि साहब ये जो राइट और रॉन्ग को अगर खुदावंद ने डायलॉग, खुदावंद ने डिसाइड किया तो फिर खुदा से पहले क्या था? वो कहते हैं खुदा से पहले सब कुछ ठीक था, वो थे जब आए तो उन्होंने बताया कि ये राइट है और ये रॉन्ग है। तो फिर खुदा को अगर आप थियोलॉजियन से कहेंगे खुदा क्या है तो वो कहते हैं खुदा वो है जो गुड है। तो फिर खुदा की पोजीशन थोड़ी सी ऑकवर्ड हो जाती है, क्योंकि अगर खुदा गुड है और वो कह रहे हैं कि मेरे जैसे हो जाओ या मैं जो जो क्वालिटीज़ बता रहा हूँ वो बेहतर है, तो फिर खुदा से पहले किसने कायनात बनाई थी? क्या किसी शैतान ने बनाई थी जो जो बुराई का मामला था? और फिर खुदा आया, फिर उन्होंने बताया कि नहीं ये अच्छा ये बुराई है। तो वो कहते हैं कि अच्छाई और बुराई से पहले क्या खुदावंद को ऊपर कोई सुपीरियर खुदा था जिसने कहा कि तुम जो हो अब ये डिसाइड करो कि कौन सा गुड है कौन सा बैड है। तो वो कहते हैं कि जो मोरल वैल्यूज़ की जो जनरेशन है जो हमको उनसे पहले नजर आती है और बाद में डिसाइड होती हुई नजर आती है, उसमें लगता है कि खुदा का किरदार सेकेंडरी है, वही इंटरमीडिएट किरदार है, प्राइमरी किरदार नजर नहीं आता क्योंकि वो खुद गुड साइड की तरफ चले जाते हैं। तो ये एक फिलोसफिकल बहस है जो खुदा के ऊपर आती है। इट्स मोर लाइक इन्होंने बड़ी मज़ेदार अंदाज में उसको डिस्कस किया है। फिर आगे जाकर वो रेमेडिंग ऑफ इनजस्टिस के हवाले से बात करते हैं। यहाँ आकर फिर वो कहते हैं कि मिसाल दी उन्होंने, उन्होंने कहा कि अगर हमारे सामने तो एक दुनिया ही है, इस दुनिया में जो हमें नज़र आता है वो हम देखते हैं कि खासा इनजस्ट मौजूद है। हम देखते हैं कि नेक लोग जो होते हैं उनके साथ बुराई हो जाती है और बुरे लोग जो होते हैं वो बहुत फलते फूलते हैं और बहुत कुछ कामयाबियाँ मिल जाती है। वो कहते हैं अब आप रोते रहिए इस बात के ऊपर जो आपको ज़्यादा तकलीफ पहुँचाती है, इन दोनों में से जिस बात से आपको ज़्यादा तकलीफ पहुँचती है। लेकिन असल बात यह है कि दुनिया में इनजस्ट मौजूद है और कुछ पता नहीं, कायनात तो बहुत बड़ी है। अगर फ़र्ज़ करें कहते हैं कि ऐसी बहुत सी दुनियाएं मौजूद हैं, तो इसका मतलब ये कि चूंकि इस दुनिया में हमें इनजस्ट नज़र आ रहा है, हमें नाइंसाफ़ियाँ नज़र आ रही हैं, तो हो सकता है और दुनिया में भी इनजस्ट हो, क्योंकि हमें तो इनजस्ट नज़र आ रहा है। तो उन्होंने कहा क्रेट ऑफ ऑरेंजेस की तरह की बात है कि अगर मैं एक ऑरेंज उठाता हूँ, एक संतरा उठाता हूँ, ऊपर से मुझे गंदगी नज़र आती है, मगर मैं कहता हूँ कि नहीं साहब इसका अल्टीमेट फेट क्या होगा कि ये अच्छा हो जाएगा और नीचे से ऑरेंज अच्छा है, तो मैं कहूँगा ये पूरा का पूरा क्रेट ही ख़राब है। फिर वहाँ वो सवाल उठाते हैं, कहते हैं ओमनी पोटेंट क्या कहलाता है वो लफ्ज़, कि वो इतना इतना ओमनीपोटेंस क्वालिटीज़ का अनलिमिटेड पावर का खुदा जो है वो उसने पूरी कायनात में अनजस्ट फैलाया हुआ है। तो फिर सवाल उसकी मोरालिटी पर आ जाता है कि खुदा की ताकत पर आ जाता है कि ये किस किस्म की कायनात बनाई है जिसमें अनजस्ट फैला हुआ है।
जिसमें नाइंसाफ़ियाँ फैली हुई हैं। तो वो सवाल असल में कहते हैं कि वो डाइटी के अगेंस्ट चला जाता है, उनके फेवर में नहीं जाता है कि उन्होंने क्या खूबसूरत कायनात बनाई है। आगे जाकर वो क्राइस्ट के ऊपर आते हैं, तो एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड के हवाले से उन्होंने बात कर ली। उसके बाद उन्होंने बात की हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे। वो कहते हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आमतौर पर कहा जाता है कि साहब वो बहुत बड़े आदमी हैं, बहुत वाइसिस्ट हैं, बहुत दानिश्वर हैं, मगर वो कहते हैं कि हमने बहुत सी चीज़ें ग्रांट ग्रांटेड भी ले ली हैं। अब उसमें उन्होंने कई एक बाइबल की आयतों को आ, का रेफरेंस दिया। मसलन उन्होंने कहा कि बाइबल में ही है, कहीं लिखा हुआ है, resist not evil but whosoever shall smite thee on thy right cheek turn to him the other also. वही पुरानी बात है, आपने सुनी होगी कि साहब अगर तुम्हारे एक गाल पर कोई थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल भी आगे कर दो। वो कहते हैं ये बात लाओज़ू ने भी कही थी और बुद्धा ने भी कही थी, ये नई बात नहीं है। लेकिन इसी तरह उन्होंने आगे जाकर और भी बातें की। उन्होंने कहा कि आपको क्राइस्ट के अंदर बड़ी अच्छी अच्छी बातें मिल जाती हैं। जज नॉट लेस या बी जज्ड, यानी तुम जो काम कर रहे हो वो ऐसा करो जो तुम्हारे साथ भी किया जाए, यानी ऐसा जजमेंट दो जैसे कि तुम तुम्हारे साथ हो। आ, बिल्कुल ऐसी आगे जाकर वो कहते हैं कि एक और आयत भी उन्होंने कोट की कि if thou wilt be perfect go and sell that thou hast and give to the poor. अब ये उस ज़माने की अंग्रेजी है, मतलब कहने का यह है कि साहब अगर तुम परफेक्ट होना चाहते हो तो जो कुछ तुम्हारे पास है वो लोगों को बांट दो, गरीबों को दे दो, और तुम्हें हेवन में वो सब कुछ मिल जाएगा, जन्नत में सब कुछ मिल जाएगा। ये सब कुछ उमूमी तौर पर मजहबी किताबों में होता है। आगे उन्होंने जाके कहा कि आपको डिफेक्ट मिलते हैं क्राइस्ट की टीचिंग के अंदर। पहली बात तो कहते हैं कि क्राइस्ट की मौजूदगी का ही हमें नहीं पता कि वो थे भी या नहीं थे। बहरहाल कहते हैं कि अगर हम उस बात पर यकीन कर भी लें कि क्राइस्ट या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मौजूद भी थे और जिस किस्म का उनके बारे में गॉस्पेल के अंदर पूरा पूरा स्ट्रक्चर दिया गया है, अगर हम उस पर गौर करें तो हमें समझ में आता है कि कोई ज़्यादा विजडम की बातें हैं नहीं। वो कहते हैं कि मैं दोबारा आऊँगा। वो कहते हैं जब मैं दोबारा आऊँगा तो उस पर कहेंगे इतना परमानेंट यकीन है लोगों का कि बहुत से लोग दरख्त लगा लेते हैं अपने अपने घर के आंगन में कि ईसा अलैहिस्सलाम आने वाले हैं। अब आगे ये उसके मोरल प्रॉब्लम्स पर बात करते हैं। कहते हैं कि ज़रा क्राइस्ट की तमाम बातों को देखिए और आप देखिए कि क्या कॉन्सेप्ट आ रहा है मज़हब के अंदर। हेल के कॉन्सेप्ट को उन्होंने ख़ासतौर पर आगे रख के क्रिटिसाइज़ किया। उन्होंने कहा कि एवर लेस्टिंग पनिशमेंट का जो कॉन्सेप्ट है ये बड़ा क्रूअल किस्म का कॉन्सेप्ट है। इन्होंने कहा कि हम हमें हज़रत सॉरी हज़रत कह रहा हूँ, हमें सुकरात की मौत का वक्त याद है। जब सुकरात जब मर रहे थे तो उनकी ज़बान पर क्या लफ्ज़ थे। जब उन्होंने जहर का प्याला पिया था तो उन्होंने कहा था Crito we owe a cock to Asclepius, please don't forget to pay the debt. मतलब ये कि एस्क्लिपस जो गॉड था, ग्रीक गॉड था, उसको मुर्गे की कुर्बानी दे दो क्योंकि हम पर यह कर्ज चढ़ा हुआ है। अब इसका मतलब ये नहीं कि वो कोई मजहबी आदमी थे सुकरात, उसका मतलब हो सकता है कुछ भी निकाला जा सकता है कि ज़िंदगी जो है वो असल में कैद है और रूह की आज़ादी जो है कुछ ना कुछ कुर्बानी चाहती है। तो वो जो सच्चाई की वो आज़ादी, सच्चाई की वो कुर्बानी देने जा रहे हैं, उस आज़ादी के लिए जो सच्चाई की आज़ादी है, नेकी की आज़ादी है या रूह की आज़ादी भी कर सकते हैं वगैरह वगैरह। कहते हैं कि आपको कहीं पर भी नज़र नहीं आएगा कि वो ये कह रहे हैं ये दानिश्वर कि हमारी बात मानो वरना एवर लास्टिंग आग में जलते रहोगे। लेकिन यहां बाइबल जो है ऐसी आयतों से से भरी हुई है, जिसके अंदर जगह जगह लिखा जा रहा है कि कि अगर तुमने नहीं माना, यानी कई जगह उन्होंने फिर कई कोट दिए यहाँ पे, वो कह रहे हैं कि the Son of Man shall send forth his angel and they shall gather out of his kingdom all things that offered and them which do iniquity and shall cast them into a furnace of fire, there shall be wailing and gnashing of teeth. इसको कहेंगे रिपीटेडली वो कह रहे हैं कि आग में तुम्हें जलाया जाएगा, तुम्हारे दांत किचकिचाएंगे और तुम्हें बार बार ये सजा दी जाएगी। वो एक जगह कहते हैं, उन्होंने आगे एक और लिखा, उन्होंने कहा कि जब मैं लौट कर आऊंगा तो मैं शीप और गोट को, आपको याद होगा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम चरवाहे थे, यानी वो चलाते थे, बकरियां वगैरह चलाते थे, तो उन्होंने कहा कि वो मैं आऊँगा तो मैं वो भेड़ें और बकरियों का अलग अलग करूँगा, अलग अलग कर दूंगा और उनमें जो ख़राब होंगे उसको हेल में जलना पड़ेगा। मतलब ऑफ कोर्स हम समझ रहे हैं कि इसका मेटाफोरिकल मीनिंग जो है वो नेकी और बदी से है कि कौन बदी है, कौन सी नेकी है, कौन सी गोट है, कौन सी कौन सी you know भेड़ है और कौन सी बकरी है। वो कह रहे हैं कि और फिर ऐसे आगे भी कि साहब एक ऐसी आग होगी जिसके अंदर वर्म्स होंगे जो मुसलसल खाते रहेंगे, और एक डॉक्ट्राइन ऑफ क्रूअल्टी है वो कह रहे हैं। ये डॉक्ट्राइन ऑफ क्रूअल्टी को इन, को इंट्रोड्यूस कौन कर रहा है? तो इन्होंने यहाँ पर सवाल उठा दिया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर। कह रहे हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम असल में वो क्रॉनिकल हैं जो उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्योंकि वो क्रूअल्टी सारी दुनिया में फैल रही है। जबकि हम देखते हैं दूसरी तरफ दानिश्वर और भी आते हैं दुनिया में, लेकिन वो ये नहीं कह रहे कि अगर तुम मेरी नहीं मानोगे तो तुम हमेशा आग में जलते रहोगे। यहाँ उन्होंने बड़े सख्त सवाल उठाए इस मौजू के ऊपर। वो कह रहे हैं कि ये इमोशनल फैक्टर हमको बुद्धा में और सुकरात में नहीं मिलता जितना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मिलता है। उन्होंने वो इंजील के दरख्त की मिसाल भी दी। उन्होंने कहा एक बार वो जा रहे थे तो उन्होंने देखा कि इंजील के दरख्त के ऊपर इंजील नहीं थे, तो उन्हें बड़ा गुस्सा आया और फ़ौरन एक आयत आई और उस आयत में उन्होंने कहा कि no man eat fruit of thee thereafter for ever, and Peter saith unto him, Master, behold the fig tree which thou cursedst is withered away. मतलब ये कि जो भी है बहरहाल वो एक आयत है कि इंजील नहीं होने पर उन्होंने कहा कि अब इस दरख्त से कोई इंजील नहीं मिलेगी किसी को। अब उन्होंने आगे लिखा, उन्होंने कहा कि यार वो मौसम नहीं था इंजील का, इसलिए इंजील नहीं लग रहे थे उसके ऊपर, बस इतनी सी बात थी, इतने ज़्यादा इसमें इमोशनल होने की बात नहीं थी। तो इस तरह की वो उन्होंने बड़ी मतलब एक लाइट मूड के अंदर यहाँ पर भी बात करी कि यहाँ पर भी मुझे जगह जगह उनके ऊपर मसाइल नज़र आते हैं। फिर आगे जाकर उन्होंने एक और मिसाल भी दी। इन्होंने कहा कि सैमुअल बटलर की किताब एरोनोन रिविजिटेड के ऊपर इन्होंने कहा कि साहब कोई ही गए, यानी कोई कोई ऑर्गेनिज्म है जो एक टाउन में आ जाता है, एक काइंड ऑफ स्टोरी है, और वहाँ आकर वो देखता है उस टाउन को और उसके बाद एक बैलून में बैठता है, उड़कर चला जाता है। फिर 20 साल के बाद दोबारा आता है तो देखता है कि वहाँ पर साहब एक मज़हब फैल गया है, और वो कहते हैं कि सूरज का बेटा आया था और बहुत से पैगंबर भी मौजूद हैं वहाँ पर, और वो उसको फैला भी रहे हैं। वो कहता है कि यार देखो सच्ची बात यह कि मैं आया था, मैंने देखा, मैं चला गया, तुम लोगों ने मेरे बेसिस के ऊपर वहाँ पीछे रिलीजन बना दिया। तो उसके बाद इनको वहाँ के उस दौर के बाद तुम यहाँ से चले जाओ, ये अब अगर इन्होंने ऐसा इसको फॉलो नहीं किया तो ये दुनिया क्रूअल हो जाएगी, यहाँ पर सबके सब बुराई फैल जाएगी, इसलिए इन पर ज़रूरी है कि वो मज़हब को फॉलो करें। अब यहाँ इन्होंने सवाल उठाया, उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल ऐसी उस स्टोरी वाली बात है कि उमूमी तौर के ऊपर मज़हब के ऊपर बहस करने को इसलिए मना किया जाता है क्योंकि वो जो मोरल वैल्यूज़ देते हैं वो बड़ी क्वेश्चनेबल होती है, वो बहुत ही उसमें क्यूरियासिटी मौजूद है। ये बिल्कुल ऐसे ही है, इन्होंने आगे जाकर लिखा अगले पैराग्राफ के अंदर, how the churches have retarded progress. उसमें उन्होंने साफ साफ कहा कि अगर एक सिफिलिस एक आदमी को हुई हुई है और उसकी शादी एक यंग लड़की से हो जाती है जो बेचारी मासूम सी है, तो चर्च वाले प्रीस्ट के पास ये नहीं होगा आंसर कि किस तरीके से उसको उसको उस सारे मामले को ठीक किया जाए, बल्कि वो उल्टे दुआएं होंगी कि साहब वो अपने शौहर की खिदमत करे और उनको फॉलो करे, चाहे वो किसी भी फॉर्म में क्यों ना हो। तो हैप्पीनेस का मोरालिटी से कोई ताल्लुक नहीं है। यहाँ पर वो सख्त सवाल उठाते हैं, वो कहते हैं कि हैप्पीनेस का क्या मोरालिटी से कोई कोई ताल्लुक है? तो कहते हैं नहीं साहब, मोरालिटी से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, हैप्पीनेस और चीज़ है, मोरालिटी और चीज़ है। और उसके बाद ये कहते हैं कि असल में जो फाउंडेशन है ये पूरी की पूरी जो मज़हब की है वो असल में फेयर है। वो कहते हैं फेयर फैक्टर है जो प्रॉब्लम करता है, और ये फेयर ही है जो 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 उन्होंने सख्त लफ्ज़ों में कहा, उन्होंने कहा कि fear of mysterious, fear of defeat, fear of death, fear is the parent of cruelty. लिहाजा कहते हैं कि जो क्रूएलिटी और फेयर है ये दोनों साथ साथ चलते हैं, ये खौफ और ये जो ये जो बुराई है ये दोनों साथ चलते हैं और ये रिलीजन को प्रोपोगेट कर देते हैं। अब उसके बाद उन्होंने साफ साफ कहा कि चर्चेस के ख़िलाफ़, चर्च के रिलीजन के ख़िलाफ़ और ये तमाम के तमाम जो प्रीवियस हमारी जो पूरा परसेप्शन है उसके तमाम इस तमाम चीज़ों के ख़िलाफ़ हमें टीच करना ही चाहिए। हमें साइंस के लहजे में आगे बढ़ना पड़ेगा, हमें अपने दिल की बात सुननी पड़ेगी, हमें वो तमाम जो हमने एक एलीज बनाए हुए हैं जो आसमानों से उतरेंगे और उतर कर हमारे हमारे मामला क्लियर करेंगे, या वो सारा डेड मटीरियल जो पास्ट का है उसको हमें साफ़ करना पड़ेगा। अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए हमें अल्टीमेटली नॉलेज का, काइंडनेस का, करेज का आ, आ, का फ़ायदा उठाना पड़ेगा। हमें अल्टीमेटली इस पूरे के पूरे, उन्होंने एक लफ्ज़ खासतौर पर यहाँ किया, ओरिएंटल डिस्पोट डिस्पोटिज्म से निकलना पड़ेगा। यानी ये जो क्रूएलिटी है पूरी की पूरी, ये जो पूरा ऑपरेशन वे है मज़हब का, इसमें से हमें निकलना पड़ेगा। और यही एक रास्ता है फ्री इंटेलिजेंस का, फेयरलेस लुक का, जो हमको आगे ला सकता है या अच्छी से अच्छी ज़िंदगी दे सकता है। दोस्तों ये सब बातें हैं, इसमें मैं इस डिस्कशन को ख़त्म करता हूँ। बस जाने से पहले मैं आपको चार लाइनें ज़रूर सुना देता हूँ और फिर हम यहाँ पर इसको ख़त्म करते हैं। फिर अगली बार मैं हाजिर होऊंगा एक नई बुक के साथ। ये पैराग्राफ मुझे बहुत अच्छा लगा था और मैं चाह रहा था कि मैं आपके सामने पढ़ दूं। You find as you look around the world that every single bit of progress in human feeling, every improvement in the criminal law, every step forward the diminution of war, every step toward better treatment of the colored race, or every mitigation of slavery, every moral progress that there has been in the world has been consistently opposed by organized churches of the world. I say quite deliberately that the Christian religion as organized in its churches has been and still is the principal enemy of moral progress in the world.
ये बड़े स्ट्रांग लफ्ज़ों में इन्होंने इसको बयान कर दिया था। दोस्तों, ये बड़ा सख्त किस्म का आर्टिकल था, इस पर बहुत बहस हुई। अब इसको हम यहाँ रोक लेते हैं, आप भी कीजिएगा बहस और पढ़िएगा इसको, देखिएगा, इसमें और कुछ बहुत सी ऐसी बातें होंगी जो मुझसे मिस हुई होंगी और बहुत से डायमेंशन होंगे जो आप पढ़ने के दौरान और डेवलप होंगे और एक नया रुख सोचने का बनेगा। अगली बार हाजिर होंगे एक नई।